हैलो फ्रेंड्स मैं मन्जू श्रिवास्तर अपने चैनल में आपका हर्दिक स्वागत करती है फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे रोजेस के ड्री पॉटिंग के लिए मतलब जो लोग नए रोजेस करीद के लाते नर्सरी से उनकी अक्सर शिकायत होती है कि हमारे प्लांट तो घर लाते बर जाते हैं तो उनको लगाने का सही तरीका क्या है और उनकी पॉटिंग मिक्स का क्या कॉम्बिनेशन होना चाहिए तो आएए देखते हैं अभी यह मैंने आपको दिखाने के लिए प्लांट्स करीदी मेरे पास तो अल्यड़ी बहुत सारे हैं तो यह तीन कल ग करना पड़ेगी लेकिन इसकी जरा होनी चाहिए पैम्परिंग थोड़ी तो यह ठीक हो जाएगा इसमें कुछ खास नहीं है में क्याल से मिट्टी का प्रॉबलम है तो मैं इसको निकाल के देखते हूं इसकी मिट्टी कैसी है फिर आगे देखते हैं तो इसको निकालने के लिए यह होता है बैस तरीका इसकी है जो दोनों होती ना कॉर्टर इनको पटड़के धीरे-धीरे खीचे तो यह निकल जाता है पूरा साबुत खीचना नहीं पड़ता है या फिर दूसरा तरीका यह है कि आप कैची से लेके उठा के पूरा इधर से अधर तक काट दें प क्योंकि यह वाले जो ग्रो वैक्स होते ने इनको मैं दुबारा यूज कर लेती हूं थोड़ी सी मैनर लगती लेकिन यह काम हो जाता है देखिए मैं निकाल के दिखाते है आपको पूरा अगरैं तो देखिए दी यह लाल मिट््टी की क्या कॉसिव होती यह सूह कर दिए अग्दम पत्थर हो जाती है फ일 से रूटस बहार ने निकलती है तो मैं प्लांट की ग्रोहीं नहीं होथी अब इसको निकालने के लिए क्या करूएं। इसक हम तिया कर हम यह रैड मिट् यसे निकल जाती है धर से ठीक है पानी में और 17 लह कि छैलकर कहीं यह निकल भी नहीं ऐसे ठीक है इनकती पड Unfortunately यहbab है उपर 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 असनल को उपर कॉलिन ₹-ठी डाल रखी है कि सब को उपर 시 Steel Techno कर जाये टेख है ठीक है हम इसका पूरी मिट्टी चेंज करते हैं अब इसको में यहां रखके दे रही हूं ढखके हैना क्योंकि हवा लगके इसकी जड़े सूख ना जाए इसलिए लग है इस ऺढ़े मिट्टी को अब अटा बंटा देंगे और एसकी चेकर्ण दूसरी सौिल बनाते हैं तो फ्रेंट्स धेकए यह मैने लिए है और कट् चक्टोरे यह एक चम्मच बॉनमील यह आदा चम्मच पोटाश और आदा चम्मच सुपर फॉस्वेट ठीक है अब इनको मिलाओंगी सारा अच्छ है अच्छे से मिलाके और यह इसमें पॉट में भरूंगी यह पॉट देखिए आप काफी बड़ा है इसमें नीचे होल है और अभी इसको भर के मैं आपको दिखाती हूं इसको मिट्टी को अच्छे से मिलाके उसमें भर के फिर आपको दिखाती हूं प्लांट लगाते टाइम तो यह देखिए यह मिक्षर अच्छे से मिल चुका है भरने के लिए बिल्कुल तैयार है ठीक है यह रुपर घ्ड़ के घ्रथा की तरफ लुगां दो पर कि तरफ होगा कि गणि अर्वी रख सकते हैं तो रख देते हैं थीकर इसके उपर थोड़ी सी रेट डाल देते हैं ताकि मिट्टी से कभी च्छेट में बिल जाने की जगे वह भर बहर ना जाए और पानी उसमें र तो यह हो गया अब हम इसमें डालते हैं यह जो हमारा पॉटें मिक्स है यह डालते हैं थोड़ा से इसको दपा देंगे ताकि नीचे एयर पॉकिट्स ना रहे हैं अब नीचे गड़ा करके और अपना हम प्लांट लगाएंगे दिखातियों में आपको देखिए इसको हम लगाके देखेंगे कि इसकी मुचाई कितनी हो रही है थोड़ा सा और टालना पड़ेगा इसमें मिक्चर अभी देखिए जाड़ों को हम बिलकुल टच नहीं कर रहे हैं जैसे हैं लूज ही रख रहे हैं उनको प्लांट को लगाते टाइम यह तो इंगलिश रोज यह दिखान रखना है कि जहां पर इसकी ग्राफ्टिंग हुई है यह इसा ऊपर रहे हैं कई बार क्या हुता है प्लांट लगाते टाइम यह ग्राफ्टिंग भी नीचे चली जातिया है तो यहां से उसमें जो ओरीजिनल PUR प्लांट लग गया हमारा ठीक है अभी देखिए मिट्टी इसमें उपर तक भरी हुई है लेकिन इसलिए भरी हुई है क्योंकि अभी पानी डालने के बाद मिट्टी दब जाएगी तो जितनी हम चाहते हैं है यहां से कम से कम तीन अंगुल नीचे रहे इसके ओपर से मिट्टी का और इसका किनारा तीन इंच गहरा रहे तो यह इतना मिट्टी दबने के बाद हो जाएगा क्योंकि पानी गालने से मिट्टी बैठेगी दबेगी नीचे ठीक है तो पहली बार तो मैं इसे खूब भर की पकड़ बना लेगा, तो हम इसको दीरे दीरे निकाले गए, कम दूप से ज्यादा तेज धूप की तरफ उल्टिमेटली गुलाब को तो तेज धूप चाहिए, तेज धूप में रखना है, लेकिन अभी इसे छाय में रखेंगे, तो चलिए पहले से में रखती हूं चाया में तो अब इसको चाय में रख दिया ये खुले में ही रखा है लेकिन ये टेरेस पर ऐसी जगह पर है जहां पर की दूप बिल्कुल नहीं आती है इस कॉर्णर में दूप नहीं आती है इसलिए इसको यहां रखा हुगा है प्लांटेस में पानी चारों तरफ से घुमा के डालें हम ठीक है कभी भी एक ही साइड से पानी नहीं डालना है क्योंकि उससे क्या होता है कि उधर गड़ा हो जाता है ठीक है तो अब यह इस तरह से नए प्लांट की आपको पॉंटिंग बता दी है अब आप भी लगाईए पॉंट इसकी में अपडेट आपको दिखाऊंगी यह हो गई इसकी नए गुलाब की पॉटिंग आपको किस तरह से करना चाहिए और लगी इसकी मिट्टी अच्छे से निकल की अधर वाइस में पानी में डालके ना पूरे उसकी चिकनी मिट्टी अलग निकालनी पड़ती है तो आई होप मेरे वीडियो आपको नए तो कि बाई बाई